नमस्कार। शास्त्रीय संगीत की ऑनलाइन क्लासेस में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं आपके साथ Rashmi Saran. आज का विषय है हमारे जीवन में संगीत का क्या महत्व है तथा शास्त्रीय संगीत और चित्रपट संगीत में क्या अंतर है। कहते हैं जीवन का तात्पर्य मानव जीवन से है, पशु पक्षी से नहीं। उसी प्रकार संगीत का तात्पर्य शास्त्रीय संगीत से ही नहीं अपितु भाव संगीत, लोक संगीत व चित्रपट संगीत से भी है। संगीत हमारे जीवन में पग पग पर व्याप्त है। जन्म से मृत्यु तक ये हमारे साथ रहता है। जब बालक इस संसार में प्रथम परिचय प्राप्त करता है तो वह संगीत के द्वारा अर्थात रोने के रूप में ही अपना प्रथम आभार व्यक्त करता है। और जब मनुष्य संसार से विदा लेता है तो संगीत के द्वारा ही उसे राम नाम की महिमा बताई जाती है। कहते हैं संगीत का जन्म भाषा से कहीं पूर्व हुआ था। जब भाषा का जन्म नहीं हुआ था तो संगीत के द्वारा ही भावों का आदान प्रदान किया जाता था। मैक्स मुलर ने कहा है संगीत का जन्म भाषा से कहीं पूर्व हुआ था। हमारे जीवन में सोलह संस्कार माने जाते हैं, जैसे नामकरण, कर्ण छेदन, मुंडन, विद्या आरंभ, यज्ञोपवीत, विवाह आदि। प्रत्येक का प्रारंभ संगीत के द्वारा ही होता है। कोई भी त्यौहार छोटा या बड़ा हो, संगीत के बिना अधूरा है। कोई भी उत्सव हो, संगीत अत्यंत आवश्यक है, चाहे संगीत प्रार्थना के रूप में ही क्यों ना हो। दिन भर के कठोर परिश्रम के बाद बंसी की एक मधुर धुन सारा थकान दूर कर देती है। गांव में जब फसल पककर तैयार होती है तो किसान हर्षोल्लास के रूप में होली का त्यौहार मनाते हैं। एक दूसरे से गले मिलते हैं, अबीर बुक्का लगाते हैं, रंग छिड़कते हैं। किंतु हर्ष की चरम सीमा उस समय होती है जब वे गली गली में ढोल मजीरे लेकर गाते व बजाते हैं, मानो साल भर की थकान दूर कर रहे हों। संगीत केवल विनोद की ही वस्तु नहीं अपितु एक चिरस्थायी आनंद है जिससे आत्मसुख मिलता है। इसीलिए संगीत का अभिन्न संबंध भक्ति से है। जितने भी भक्त हुए हैं वे सभी संगीत के ज्ञाता व साधक थे। सूर, कबीर, मीरा, तुलसी का नाम किसने नहीं सुना? सभी के पदों से मनुष्य आत्म विभोर हो जाता है। हमारे प्रथम राष्ट्रपति डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद जी ने कहा है कि हमारे साधु संतों की साधना का यह प्रभाव है कि हमारे देश में सूर, कबीर, मीरा, तुलसी, तुकाराम, नरसिंह मेहता ऐसी कृतियाँ कर गए जो हमारे साहित्य में विशिष्ट स्थान रखेंगी। संगीत का और हमारा नाता बड़ा पुराना है।
वेदों में सामवेद प्रारंभ से अंत तक संगीत में है। वेदों के मंत्रों का उच्चारण भी संगीतमय होता है। उपनिषद में भी अनेक वाद्यों तथा संगीत का उल्लेख है। रामायण में भी विभिन्न वाद्यों और संगीत का उपमाओं का वर्णन है। रामायण में रावण भी एक संगीत का बहुत बड़ा प्रेमी था। उसने रावणस्तन नामक वाद्य का आविष्कार भी किया था। इसके बाद मध्य युग आया, उसे तो संगीत का स्वर्ण युग कहते हैं। अलाउद्दीन खिलजी के दरबार में अमीर खुसरो जैसा महान संगीतज्ञ पैदा हुआ, जिसने सितार व तबले का आविष्कार किया। इसके अलावा कव्वाली, तराना, झूमरा, आड़ा चार ताल, सूल ताल आदि का भी आविष्कार किया। फिर अकबर का शासनकाल आया। अकबर संगीत का बहुत प्रेमी था। आईने अकबरी में कहा गया उसके दरबार में छत्तीस संगीतज्ञ थे, जिनमें तानसेन प्रमुख था। अकबर के बाद जहांगीर का शासनकाल आया। जहांगीर भी संगीत का बहुत प्रेमी था। उसके दरबार में भी अनेक दरबारी गायक थे। फिर शाहजहां का काल आया, उसके दरबार में भी अनेक दरबारी गायक थे। किंतु जब औरंगज़ेब का समय आया, वो संगीत का कट्टर विरोधी था। उसने अनेक वाद्यों को जला डाला, लोगों को संगीत छोड़ने के लिए विवश किया। किंतु उसके क्रूर अत्याचार का समाज पर कोई प्रभाव नहीं पड़ा। उसी समय दक्षिण के पंडित वेंकटमखी ने चतुर्दंड प्रकाशिका नामक ग्रंथ का आविष्कार किया और ये सिद्ध कर दिया कि उस समय के सप्तक से अधिक से अधिक बहत्तर थाटों की रचना हो सकती है। फिर मोहम्मद शाह रंगीले जी आए। उनके दरबार में भी सदारंग अदारंग जैसे महान गायक पैदा हुए। धीरे धीरे मुसलमानों का राज्य समाप्त हुआ और अंग्रेजों का शासनकाल आया। इनसे तो संगीत की कामना करना व्यर्थ था। अब संगीत कुछ रियासतों के हाथ लग गया। वे अपने संबंधियों को ही संगीत सिखाते थे। संगीतज्ञों की कमी होने लगी। संगीत कुछ उल्टा स्त्रियों के हाथ लग गया। सब समान उनसे घृणा करता था, अतः लोग संगीत से भी घृणा करने लगे। उसी समय भातखंडे जी तथा विष्णु दिगंबर जी दो महान विभूतियों का उदय हुआ। उन्होंने संगीत के शास्त्रीय पक्ष व क्रियात्मक पक्ष को देखा। फिर देश स्वतंत्र हुआ और सरकार ने स्वतंत्रता के बाद संगीत के क्षेत्र में काफ़ी योगदान दिया। चलचित्र व आकाशवाणी के जरिए संगीत का काफ़ी प्रचार व प्रसार हुआ। तो चलिए अब जानते हैं चित्रपट संगीत और शास्त्रीय संगीत में क्या अंतर है। शास्त्रीय संगीत वो होता है जिसमें नियमित शास्त्र होता है, शास्त्र के नियमों का पालन करना पड़ता है, ताल व लय की सीमा में रहना पड़ता है, राग के नियमों का पालन करना पड़ता है, अन्यथा राग की हानि होती है। गीत का कौन सा प्रकार गा रहे हैं, उसको निर्वाह करना पड़ता है। किंतु चित्रपट संगीत में वो होता है जिसमें कोई नियमित शास्त्र नहीं होता, कोई बंधन नहीं होता, उसका फ़िल्मों में प्रयोग किया जाता है। भावानुकूल गीत, आकर्षक रचनाएँ, सुरीले व मधुर कंठों द्वारा गाया जाना, श्रृंगार रस के शब्दों का प्रयोग, विभिन्न वाद्यों का प्रयोग, इसकी निजी विशेषताएँ होती हैं। इसका एकमात्र उद्देश्य कानों को प्रिय लगना होता है और इसमें रंजकता का होना अनिवार्य है। चाहे जो स्वर लगें, चाहे जिस ताल में गाया जाए, तान, आलाप, सरगम किसी का बंधन नहीं होता और साधारण मानव इसको सुनकर आनंद प्राप्त करता है। किंतु शास्त्रीय संगीत को समझने के लिए शास्त्रीय संगीत के ज्ञान की अत्यंत आवश्यकता है। अतः मैं सबसे कहना चाहूँगी कि सभी लोग शास्त्रीय संगीत अवश्य सीखिए। इसी के साथ मैं अपना आज का एपिसोड समाप्त करती हूँ। मेरा वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल को अगर अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिए। अगले वीडियो में मैं आपको राग भैरव के बारे में तथा संधि प्रकाश राग के बारे में बताऊंगी। इसी के साथ मैं आपसे विदा चाहती हूँ। नमस्कार।